Hello everyone and welcome back, आप लोग को दुबहर स्वागत है हमारी इस वीडियो में और आग की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Ambigousness and Multiple Inheritance, यह Multiple Inheritance में जब हम दो Parent Classes यूज करते हैं और दोनों Parent Classes में Same Name के Data Members या Member Function हुए और वो सीके अंदर Inherit हुए तो हम कैसे Particular Data Member या Member Function को Access कर सकते हैं अगर आप को समझ नहीं आए तो अभी समय रजाएगा कि मैंने क्या बोला है आप यह एक्जामपल ले लेते हैं तो यहां पर तीन Classes में ने रखे हैं, Classes बहुत छोटी रखे हैं क्योंकि मुझे Explain करना है मुझे I don't want to get in depth बस मुझे Explain करने के लिए sufficient है यह Classes ठीक है तो आप यहां देख सकते हैं तीन Classes है Class A, Class B, Class C और यह Lesson 3.cpp फाइल Code हमेशा की तरह description में है ठीक है तो Class A के अंदर भी एक Public Data Member है जिसका नाम X है और यहां पर भी यही है और C के अंदर Y है अब मैं क्या करने वाला हूं क्योंकि मैं Multiple Inheritance अप्लाए करनी है तो मैं क्या करूंगा C को अपना Child बनाऊंगा और A और B को अपने Parent बनाएंगा तो उसके लिए हम क्या करते है पहले कोनल लगाएंगे फिर हम लिखेंगे Public Public पब्लिक लिए इनहेरेट कर रहा हूं Public A Public B आए बाइ राइटिंग दिस मैं बोल रहा हूं compiler को कि आप पब्लिक लिए इनहेरेट करो A और B C के अंदर ठीक है प्राइट होते ही नहीं है यहां पर सिर्फ पब्लिक की बात हो लिए तो यहां पर सिर्फ X और Y इसकी Public Scope के अंदर आ जाएंगे अब C की Public Scope के अंदर आ गया है तो C का एक object डिकले कर देते हूं B J as usually और मैं क्या act करता हूं मैं access करने कोशिश करता हूं वाई को ठीक है तो इसके लिए मैं लिकाँगा C out ठीक है C out enter Y ठीक है ठीक अब Y हम enter करेंगे ठीक है और यहां मैं डाल देता हूं semicolon c in obj obj.y और उसके बाद मैं c out भी कर दूँगा end में values पर उससे पहले c out और enter x अब क्योंकि x भी है object c के अंदर क्यों है x क्योंकि x a और b के अंदर लाए करता है अब x की value आ गई x of x of a कर देता हूं कि a का x चीए मुझे है ठीक है और similarly मैं b का x को भी रखूँगा ठीक है c in obj.x ठीक है और यहां पर भी मैं यह करूँगा c in sorry मैंने शायद से arrows उल्टे लगा दिये है c in obj.x अब यहां पर हमारा पास एक issue आता है issue यह आता है compiler को पता नहीं कि कौन सा x को मैं particular बला रहा हूं यहां मैं a के x को बला रहा हूं यहां कि b के x को बला रहा हूं तो यहां पर ambiguousness आती है कि कौन सा x को compiler consider करे क्या जो पहले लिख रहा हूं इसके को consider करे है जिसको बाद में हेरेट किया उसके को consider करें पर क्या rule follow करें कि particularly x की value आजाए उससे पहले हम c out statement दे देते हैं किसलिए दे रहे हैं ताकि हम साई values को print कर आजए अपना एक्स और उपर भी आगा अपना एक्स ठीक कर देख लेते हैं फॉर प्रॉब्लम्स पहले शो हो गई है ठीक है एर्र देखते है एर्र आया है इसके लिए हमारे पास फिर साम यूज करेंगे फुल नेम और मेंबर्स आपको याद होगा जब हमने outside the function outside the class function definition की बात करी थी तो हमने फुल नेम इस्तमाल करेंगे अपने डेटा मेंबर्स का फुल नेम का मतलब क्या आता है class name फिर scope resolution operator फिर member का नाम ठीक है तो हब सेम चीज जहां करने वाले है हम एक्स ना लिखे एक्स का पूरा नाम लिखेंगे एक्स का पूरा नाम क्या होगा a scope resolution x x of class a आप यह भी कह सकते हैं कि class a के अंदर जो x है similar चीज हम यहाँ करेंगे b of class sorry x of class b ठीक है अब यही चीज हम यहाँ पर भी कर देते हैं a and b अब हमारे चीजे smoothly work करने चाहिए ठीक है रन कर देया program देखते हैं हमारे पास क्या आता है हमारे पास y एंट्री करने के लिए 10 दे देते हैं a के x को हम दे देते हैं 20 b के x को देते हैं 30 अब हम अपा value print हो गई है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं x की दोनों values दिफरेंट दिफरेंट हरें 20 और 30 तो यह एक तरीका है जिस तरीके से हम क्या कहते हैं particularly किसी एक को क्या कहते है identify कर सकते हैं full name देखे ठीक है चलो यह तो एक issue हो गया multiple inheritance में क्या कहते हैं अब हम बात करेंगे hybrid inheritance की hybrid inheritance में एक issue और आता है suppose देखो A से inherited है B A is base of B A is base of C तो A के जो इतने भी members होंगे वो B में होंगे और वो ही C में होंगे ठीक है और अब जब हम D के parents कौन है B और C और B के अंदर A के भी हैं और B के अंदर यहां A के भी हैं और C के अंदर भी A के हैं तो A की double copies जाएंगी D के अंदर ठीक है तो क्या जाएंगी double copies जाएंगी D के अंदर और अब मैं इसको imply करके देख लेता हूं यही same code copy करेंगे नई file बनाएंगे lesson 04.cpp के नाम से यहां paste कर देते हैं और क्या करें class का नाम है A अब यहां पर A कर देते हैं A मैं कर देते हैं B और इसको भी remove कर देते हैं यहां से main का भी clear कर देते हैं अब फिलाल comment कर देते हैं in fact comment out कर दिया और यहां पर आगया C और मैं same class बनाऊंगा D के साथ ठीक है यहां पर आगई D अब हमने बोला था कि B और C हैं मने publicly inherit A से ठीक है तो हमें यह चीज करने पड़ेगी B और C के साथ ठीक है अब हम क्या करेंगे D को inherit करेंगे publicly B और C से ठीक है public C B और C ठीक है तो आप देखे रहोगे कि D को हमने public ने inherit कर लिया B और C A से inherit हो रहे है तो और वैसी बात है D के अंदर double copies जाएंगी A की क्योंगी B में भी A की copy है और C में भी A की copy है तो double copies जाएंगी D के अंदर करेंगे कर दिया अब हम value भी enter कर आ लेते हैं ठीक है A B C D सब कीटी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे इसको uncomment करेंगे यहां करते हैं B A से शुरू करते है A सारी के सारी values लिख दी यहां पर D हैगा A B C D आ गया अब enter करा दिया हमने value अब हम इसको paste भी करा देते हैं paste करने इसको फिर uncomment करता हूं इस चीज को remove करते हैं अभी के लिए और यहां डालते हैं हम Y की जगा आएगा यहां पर A तो आप यहां देख सकते हैं कि मैंने यहां पर scene भी करा लिए सारी values और put भी करा रहा हूं अब हम इस program को run करें ठीक है रन गया हमने program अब program run करने रनने करते हैं और हमाँ पास आगया error अब देखें नॉन static member A found in multiple blaze sub-objects of A यह कहा है class D B से inherited है और B A से inherited है class D C से भी inherited है और C A से inherited है तो वह कह रहा है कि फिर से हमारे पास A के double copies आरी है ambiguousness ने सारी है ambiguous names look up तो अब हम क्या करेंगे इस चीज को solve करने के लिए पहली बात A के दो रूप है या फिर किसके हैं दो copies है एक है B से और एक है C से तो फिर से हमें full name इस्तेमाल करने पढ़ेंगे और यह चीज़ हमाँ identify करनी है कि हाँ पर दो A है एक A है ही नहीं ठीक है अब हम करेंगे enter A of B C colon colon A C colon colon A ठीक है यह चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे यहां पर भी और यहां हम करते हैं यूज इसको B colon colon A इसको copy करते हैं बेस करते हैं और C colon colon A A of B A of T ठीक है अब हम इससे program को run करते हैं देखते हम आपर output में क्या आता है output में हाँ कहा रहा है कि A of 10 डाल दी 20 30 40 50 और मैंने यहां पर A लिख दिया है शाय से A B C D करते हैं अब यहां पर value करते हैं 10 20 30 40 50 अब यहां पर एक issue आता है इस चीज़ को tackle करने के लिए हम क्या use करते हैं इस चीज़ को tackle करने के लिए हम जो use करते हैं उसको कहते हैं virtual based class को कैसे implement करेंगे हमें क्या करना है simply simply हमें लिख देना है यहां पर virtual public A virtual virtual यहां पर भी हम virtual लिखेंगे अब हमने virtual लिखी दिया है अब हम देखेंगे कि एक ही copy जाएगी कि कहते हैं A की D के अंदर एक ही copy होगी A plus की D के अंदर यहां पर हम ऐसे लिख पाएंगे और एक ही हमारे पास variable A होगा ठीक है तो यहां से हम इस शीज़ पर अटा देते हैं यह A लिख दिया यहां से भी A लिख दिया ठीक है, सेफ किया रन कर देते हैं यहां पर आ रहा है A of C, sorry C हठा देते हैं इस चीज़ को यहां लिख देते हैं A और screen को clear कर देते हैं और अब देखते है रन कर देते हैं पहले कर देते हैं value of A is 10 20 30 40 हम यहां देख सकते हैं A, B, C, D सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब कर पा रहे हैं और यहां पर हम यह भी देख पा रहे हैं कि A की कॉपी गई है तो यह हो गए हमाई virtual class तब तक के लिए कोई डाउट हो तो comment box में लिख सकते हैं हम उसको टैगल करने हैं कोशिश करेंगे बाए कर दो